JAY SHREE RAM दोस्तों, आप देख रहे हो Tech Solution और मैं हूं सुनील। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से Kali Linux के अंदर ChatGPT को इंस्टॉल कर सकते हो बिना किसी ईमेल आईडी, बिना साइन इन किए। किस तरीके से आप उसे यूज कर पाओगे, इमेज जनरेट कर पाओगे, वो भी टर्मिनल की हेल्प से। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हम जो अभी ChatGPT install करने वाले हैं उसे अपने टर्मिनल के थ्रू एक्सेस करेंगे, कोई वेब ब्राउजर का यूज नहीं करने वाले हम। तो सबसे पहले आपको ब्राउजर को ओपन करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है TGPT। उसके बाद आपको फॉर Kali Linux लिख दीजिए। जैसे आप इतना डाल कर सर्च करोगे आपके पास GitHub का एक पेज खुल जाएगा, आपको इसे ओपन करना है। जैसे आपके पास इस प्रकार का एक पेज खुल जाए उसके बाद आपको कोड पे क्लिक करना है और यहाँ से जो HTTPS का जो कोड है आपको इसे कॉपी कर लेना है और हम इसको क्लोन करेंगे Kali Linux के डेस्कटॉप पे। आप कहीं पे भी कर सकते हो बट मैं डेस्कटॉप पे करने वाला हूँ। तो हम इसे पहले मिनिमाइज कर देते हैं, उसका टर्मिनल ओपन करेंगे। अब उसके बाद हम डेस्कटॉप पे चलते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर इस फाइल को क्लोन करने वाले हैं। तो क्लोन करने का कमांड बहुत ही ईजी है, जस्ट आपको टाइप करना है गिट क्लोन। उसका जो लिंक हमने कॉपी किया था उसे हमें यहाँ पर पेस्ट करना है। तो उसके लिए राइट क्लिक करके यहाँ पर पेस्ट करेंगे, पेस्ट सिलेक्शन। देखिए यहाँ पर फोल्डर जनरेट हो चुका है और ये आपके सिस्टम में क्लोन भी हो चुका है। उसके बाद हम cd TGPT पर जाएंगे और ls कर देंगे, जिससे इसके अंदर जितने भी फाइल्स होंगी वो हमें शो हो जाएगा। आप मैनुअली फोल्डर पर क्लिक करके भी देख सकते हो। उसके बाद इसमें से हमें इंस्टॉल वाले इस फाइल को इंस्टॉल करना है। तो उसके लिए जस्ट कुछ नहीं करना हमें यहाँ पर एक कमांड लगाना होगा। अगर आपने हमारा पुराना वीडियो देखा होगा उसमें मैंने बता रखा है कि आप किसी किसी फाइल को इंस्टॉल कर सकते हो। जस्ट उसके लिए आपको sudo command लगाना पड़ता है, sudo ./install। आपको ध्यान देना है कि आप स्पेलिंग मिस्टेक ना कर दो। उसके बाद इंटर करते हैं। इसके बाद यहाँ से आपका एडमिन पासवर्ड मांगेगा, आपको पासवर्ड डाल देना है यहाँ पर। अभी आपके सिस्टम में इंस्टॉल होगा और देखिए हमारे सिस्टम में इंस्टॉल हो चुका है। और यहाँ पर ऑप्शन भी दिया हुआ है run TGPT space -h for help। अगर आप इसको टाइप कर दो अब देखिए यहाँ पर हमारे पास एग्जाम्पल आ चुका है कि हम किस तरीके से सर्च कर सकते हैं, क्या क्या सर्च कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल में दिया हुआ है TGPT space, उसके बाद हमें कोटेशन के अंदर लिखना है जो भी हम सर्च करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर एक चीज सर्च करके दिखा देता हूँ आपको। अब हम यहाँ पर लिखते हैं, देखिए हमने यहाँ पर डाल दिया हमें जो सर्च करना है। उसके बाद मैंने इंटर कर दिया और यहाँ पर शो कर दिया कि कौन फाउंडर है और उसके डिटेल्स यहाँ पर हमें शो कर रहा है। जैसे आपका नॉर्मल ChatGPT work करता है, सेम टू सेम ऐसे ही वर्क करेगा। अगर आपको कुछ और सर्च करना है तो मैं एक बार और सर्च कर लेते हैं। जो भी सर्च करना है आपको डबल कोटेशन के अंदर ही सर्च करना होगा। तो मैं यहाँ पर क्या सर्च करूँ, चलिए कुछ इंटरेस्टिंग सर्च करते हैं। जैसे कि अभी करंट में गूगल का CEO कौन है, हम वो सर्च कर लेते हैं। अब देखिए क्या दिखाता है हमें। अब देखिए यहाँ पर हमें दिखा रहा है current CEO of Google in 2024 Sundar Pichai is the CEO of Google. तो इस तरीके से आप सर्च कर सकते हो। अगर आप कोई प्रोग्राम लिखवाना चाहते हो जस्ट उसके लिए भी एक कमांड है, जस्ट आप टाइप कीजिए TGPT space -c, उसके बाद आपको डबल कोटेशन के अंदर लिखना है जो भी आप रन करवाना चाहते हो। जैसे कि मैं राइट करवाना चाहता हूँ, अब देखिए हम ये सर्च करना चाहते हैं, उसके बाद हम इनहेरिट करेंगे, ये हमारे सामने कोड राइट करके दे देगा। ये देखिए इसने हमें प्रॉपर कोड राइट करके दे दिया है कैसा कैसा क्या क्या करना है। और आप इसे कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो और कस्टमाइज भी कर सकते हो। ये आप डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस के साथ कर सकते हो। जैसे मैं एक बार और आपको करके दिखा देता हूँ सी में कैसे कर सकते हैं हम। अब देखिए इस बार हम C में C++ में सर्च कर रहे हैं। तो अगर आप इमेज जनरेट करना चाहते हो टर्मिनल की हेल्प से, तो उसके लिए आपको जस्ट कमांड लगाना हो TGPT space --img, उसके बाद आपको कोटेशन के अंदर टाइप करना है जो भी आप इमेज जनरेट करवाना चाहते हो। तो आप ब्रीफ डिटेल्स भी डाल सकते हो उसके बारे में, और एक शॉर्ट नोट के थ्रू भी आप जनरेट कर सकते हो। जैसे कि मैं दिखा देता हूँ आपको, चलिए मैं एक इमेज जनरेट करवाता हूँ इससे। चलिए यहाँ पर मैंने डाल दिया लॉर्ड शिव। अब देखते हैं सर्च जनरेट कर पाता है या नहीं कर पाता। उसका इंटरनेट कर देते हैं।
इमेज जनरेट करने के प्रोसेस में ये थोड़ा सा टाइम भी लगा सकता है, तो आपको वेट करना होगा जब तक ये जनरेट ना कर दे। अब देखिए इसने सारे इमेजेस जनरेट कर दिया है और इसने एक डायरेक्टरी में भी सेव कर दिया है जिस डायरेक्टरी का नाम है लॉर्ड शिव, और ये हमें देखने को मिलेगा TGPT के अंदर ही। तो चलिए LS कर लेते हैं हम। अब यहाँ पर देखिए हमें लॉर्ड शिव नाम से एक फोल्डर देखने को मिल गया, तो आप इसे ओपन करके व्यू कर सकते हो कि आपका जो इमेज जनरेट हुआ है या नहीं। तो चलिए फोल्डर ओपन करके देखते हैं हमारा जो इमेज है वो जनरेट हुआ भी है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए इमेजेस तो आ रखे हैं, देखिए आपको इस प्रकार से ChatGPT ने इमेज तो जनरेट किया बट बहुत ही बेकार तरीके से इमेज जनरेट किया है, जैसा कि आप देख सकते हो। देखिए आपने सारे एग्जांपल देख लिए, इसमें से आपको कुछ अच्छा इमेज भी देखने को मिल जाएगा और कुछ बहुत ही बेकार भी है। तो अगर आप इमेज को एकदम डीप अच्छे से चाहते हो तो उसके लिए आपको ब्रीफ में डिटेल्स देना पड़ेगा, कॉमा लगा लगा कर आप हर एक प्रकार का डिटेल दे सकते हो। अगर आप कोई बॉय का फोटो जनरेट कर रहे हो तो उसका height, eyes colour, hair colour, shirt colour, pant colour, किस प्रकार से उसका बॉडी होगा, वो सभी चीज़ आप इंस्ट्रक्शन दोगे तो उस हिसाब से आपको वो इमेज जनरेट करके देगा। जस्ट हमने एक दो वर्ड से हमने एक इमेज जनरेट किया अभी, तो अभी थोड़ा सा मिस्टेक है इसके अंदर। बाकी अगर आपको ऐसा कमांड लगवाना चाहते हो जिसे आप खुद एग्जीक्यूट करवा दो इसको कुछ ऐसा कोड, तो उसके लिए भी कमांड दिया हुआ है, चलिए उससे भी एग्जीक्यूट कर लेते हैं। मुझे कोई कमांड लगवाना लिनक्स का ही, तो उसके लिए हम जस्ट डालेंगे TGPT space -s, उसके बाद हमें डबल कोटेशन के अंदर ही लिखना होगा। मैं यहाँ पर डालता हूँ how to go back. देखिए मैंने यहाँ पर इजीली लिख दिया है। मैं यहाँ पर फोल्डर की जगह डायरेक्टरी भी लिख सकता था, बट मैंने इजीली फटाफट निपटा दिया। उसके बाद हम इसको सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए cd space double dot करके हम इसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और जैसे हम एग्जीक्यूट कर देंगे हम TGPT के फोल्डर से पीछे आकर डेस्कटॉप वाले फोल्डर पे आ जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप TGPT का यूज कर पाओगे अपने टर्मिनल के अंदर और अपने क्यूरी को सर्च कर पाओगे और फुलफिल कर पाओगे। इसके अंदर आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। जैसे मैं इसको क्लियर कर दूं, उसके बाद इसके अंदर हम फिर से हेल्प का कमांड लगाने वाले हैं। तो TGPT डबल हाइफन और उसके बाद हम डालेंगे हेल्प। उसके लिए इंटर हिट कर देते हैं। जैसे आप इंटर हिट कर दोगे आपके पास अब ज़्यादा ऑप्शंस दिए गए हैं, ज़्यादा एग्जाम्पल्स दिए गए हैं कि आप समझ सको, और यहाँ पर सभी चीज़ों का मतलब भी समझाया गया है कि आप किस तरीके से क्या क्या कर सकते हो। कि अगर कोई आपको URL पे विजिट करना है तो किसी चीज़ के URL पे जाना है तो आप डबल हाइफन URL भी कर सकते हो। आपको इसका कोई नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं इन सभी पे वीडियो ला दूंगा कि आप इन सभी का किस किस प्रकार से यूज़ कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएगा। और आप मुझे सभी सोशल मीडिया हैंडल पर फॉलो कर सकते हो, सभी के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, तो फॉलो कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।